आप देख रहे हैं क्राइम स्टोरी नमस्कार आप देख रहे हैं क्राइम स्टोरी मैं हूँ हेमन्द गुप्ता पेश है अब तक की खास ख़बरे समाजवादी पार्टी के उत्तपर देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में हुई गोरखपूर और फूलपूर लोगसवा उप चुनाओं में बस्पा के सयोग से जीत मिलती देख जीत से पहले सिदानगर जिले में समाजवादी पार्टी और पीस पार्टी वैब बहुजन समाजवादी पार्टी के लोगों ने इस साथ जीत का ज गोरखपूर लोगसवा में क्यों लेक सभाएंगी और उन्हों वो मुख्धमंतरी होते हुए भी गोरखपूर में कम से कम 50 सभाएंगी जनता उसका प्रणाम उनके सामने है जो जुमले बाजों की सरकार थी अब जनता के सामने नहीं चलने वाली है उत्राखंड के रूड़की में आईटेई के बीटेक फाइनल थर्ड यर के छादर की खुदखुसी से आईटेई परवंदन में हड़कम मच गया जिसके बाद मौके पर पहुंची कोदवाली पुलिस ने मर्तक छादर के सब को पोस्माटम के लिए बेजा बताया जारा कि मर्तक छाद अभीजीत गुजरात के सूरत का रहने वाला था जो पिछले तीन साल से आईटेई रूड़की में रहकर बीटेक की पढ़ाई कर रहा था इस दिन से मर्तक छाद अभीजीत मांचिक तनाव में चल रहा था हुई मोई रूड़की आईटेई में पहले भी छादरों की खुदगुजी के मामले सामने आते रहे हैं पुलिस फिलाल पुरे मामले की तलास में जुटी है सिदानगर फूलपुल लोक्षभा उपचुनाव में सपा की जीत पर बांसी के समाजवादी पार्टी के नगरपाली का अध्यक्स के घर पर जसन मनाया गया जिसके बाद कारे करताओं ने एक दूसरे को मिठाई खिला कर बढ़ाई दी इस दोरान सपाईयों ने खुशी जताते हुए जीत की होली भी खेली पूर्व राज्ये मंत्री पन पांडे ने मुलायम सिंग यादव और अखिलेश यादव के जयकारे लगाते हुए बस्पा परमुक मयवदी का भी अभार जताया मयून का कहना है कि 2019 के चुनाव में भी समाजवादी पार्टी परचम ले राएगी आप देखे हैं राइम स्टोरी